अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, नमस्ते, आदाब। तभी इस वीडियो में बात करेंगे सऊदी अरब की बहुत सारी ज़रूरी न्यूज़ और हमारे अजनबी भाइयों के लिए बहुत सारी न्यूज़ है। अगर आप मक्का में हैं या जिद्दा में हैं तो आपके लिए कल गुड न्यूज़ भी है और बैड न्यूज़ भी है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा लास्ट तक ताकि आपको पूरी न्यूज़ मालूम हो जाए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, हमारी वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कीजिएगा, मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं कुछ पूछना हो तो। और आप यहाँ पर हैं तो लाइक कमेंट करके हौसला अफजाई कर सकते हैं, कुछ पूछ भी सकते हैं कमेंट में। तो कल मैंने बहुत सारी दो तीन न्यूज़ शेयर की और आप लोगों ने देखा। आज दोपहर मैंने एक वीडियो शेयर की थी टिकट से रिलेटेड, अगर आपने नहीं देखा तो जाइए वहाँ से अगर टिकट लेते हैं तो आपको बहुत सारे बेनिफिट्स हो सकता है। तो न्यूज़ जानते हैं, न्यूज़ जानने से पहले बोलूँगा, देखिए सऊदी जैसन तो हर तरफ चल रहा है और चल ही रहा है सऊदी अरब के अंदर में, लेकिन बहुत सारे हमारे अजनबी भाइयों की जॉब चली गई है और ये बोलकर बहुत ही दुख हो रहा है। सिर्फ इंडिया में लगभग आपको पाँच लाख के आसपास लोगों की जॉब गई है सऊदी जैसन की वजह से, और पाकिस्तान के लगभग साढ़े सात लाख लोगों की जॉब गई है सऊदी जैसन की वजह से, और बहुत सारे लोग कोरोना में भी वापस नहीं आ पाए। अब मैं आपको शेयर करता हूँ न्यूज़ यहाँ पर, जो कि यहाँ पे ये न्यूज़ शेयर कर रहे हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कस्टमर केयर का जो काम वगैरह करते थे, जो कि फ़ोन वोन अटेंड करते थे, फ़ोन कॉल वगैरह किसी भी सेक्टर में, कहीं पर भी प्राइवेट सेक्टर या कंपनी में जो स्टैंडर्ड काम था, यहाँ पे टोटली को सबको ऑफिशियली न्यूज़ दे दिया गया है। और इन लोगों की सैलरी भी कम से कम साढ़े पाँच हज़ार रियाल होगी जो सऊदी लोग आएंगे यहाँ पर काम करने के लिए। और यहाँ पे आप न्यूज़ देख सकते हैं, details of the decision to localize customer service profession in the kingdom. तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फ़ोटो की तरफ से आप देखिए, यहाँ पे इन्होंने बता दिया है कि अब ये फुल्ली हो चुका है। और जहाँ पर भी अगर कस्टमर सर्विस या और भी ट्रांसपोर्ट सर्विस में भी अगर कोई कस्टमर सर्विस या ट्रांसपोर्ट सर्विस में या जिन जिन जगहों के लिए सऊदीज़ेशन किया गया है वहाँ पर अगर आज ये सऊदी नहीं होते हैं तो फ़ाइन किया जाएगा, चाहे कंपनी हो चाहे प्राइवेट सेक्टर हो। अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूँगा। यहाँ पे आप हमेशा सब अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूँगा जो कि हमारे अजनबी भाइयों के लिए है। ये देख सकते हैं, ये आप देख लीजिए किस तरीके से दुकान खोल करके, नकली दुकान इसी को बोलते हैं। देखिए ये दुकान है जो कि यहाँ पे फल फ्रूट बिकता था, इन इन सब जगहों पर रेड मारा गया है। और देख लीजिए किस तरीके से ये वीडियो है आपके सामने है, कॉपीराइट भी आ सकता है मेरे को। ये देख लीजिए, ये फल फ्रूट का दुकान था, पूरे बल्दिया वाले इसको लूट कर लेके चले गए हैं। लूट का मतलब हटा दिया है इन लोगों ने, क्योंकि इलीगल तरीके से ये बेच रहे थे। देखिए सबका फल फ्रूट का दुकान था और ये सब के सब अजनबी धंधा कर रहे थे यहाँ पे। और ये देखिए किस तरीके से कचरा बिखरा हुआ है। तो अजनबी लोगों को हर तरफ से क्या बोलूँ मैं, हर तरफ से ही लॉस लॉस है सऊदी के अंदर में। तो कमेंट कीजिएगा। और बहुत सारे लोगों की जॉब गई है इसकी वजह से, बहुत सारे लोग अरेस्ट भी हो गए, बहुत सारे लोगों का सामान था, फल फ्रूट्स था, सब बर्बाद हो गया, फेंकना पड़ा है। और कचरा भी फैलाते हैं यार। मैंने आपको कुछ दिन पहले एक वीडियो शेयर की जिसमें खाने का सामान सब ये लोग कचरा बना हुआ था, वो लोग खा रहे थे। अब न्यूज़ शेयर करता हूँ जो कि मक्का की है, जद्दा की है। देखिए जद्दा की तरफ से न्यूज़ है जो कि ऑफिशियली जद्दा, तैफ़ और होली कैपिटल, आपको मक्का मदीना भी है, जामुन, खुलैस, अल कामिल, जो कि अपकमिंग रेनी सिचुएशन। तो ये देखिए गवर्नमेंट की तरफ से रूल रेगुलेशन शेयर किया गया है मक्का रीजन का, जो कि ये बताया गया है कि सस्पेंडिंग कल कल का दिन जो है आपको स्कूल कॉलेजेस बंद रहेंगे और कल आप काम पर नहीं जाएंगे क्योंकि आपके एरिया में आज रात में ही या शायद अभी से ही बारिश होना शुरू हो चुका हो या होने वाला हो इन सब एरिया में। तो इन्होंने न्यूज़ दिया है कल कोई स्कूल वगैरह खुला नहीं होगा, बंद रहेगा। सारे हेडक्वार्टर से लेके सारे government college providing employee continue work remotely according to application rules and regulation. जो ऑनलाइन काम कर सकते हैं घर में बैठ के काम करेंगे, वरना सबको छुट्टी देनी होगी, चाहे वो कंपनी वाले हो, चाहे वो चाहे वो घर के अंदर ही काम करते हैं, जो भी हैं। घर वाला काम तो ऑफिशियली घर के अंदर कर सकते हैं, लेकिन घर से बाहर अगर कोई जाता है तो वो अलाउ नहीं होगा क्योंकि क्योंकि बारिश होने वाली है तगड़ी। तो आप लोग घर के अंदर रहिएगा कल। अगर ये सब फाइन का सिस्टम है, अगर आप जाएंगे रोड क्रॉस करेंगे, पानी वगैरह का सिस्टम होगा तो आपको पकड़ा जाएगा और आपके ऊपर फाइन लगाया जाएगा, ध्यान रखिएगा। हम कम कफील तो बोलता है जा जा पानी लेके आ, जा जा ये दूध लेके आ, जा जा बच्चों को यहाँ लेके जा, कोई नहीं लेके जा रहे हैं बाबा। अगर कोई पकड़ेगा पुलिस में तो आप फाइन जिम्मेवार होंगे, हम कहाँ से लाएंगे, तो ध्यान रखिएगा। और इस टाइम पे बारिश का बहुत तगड़ा सीजन है भाई। अगली न्यूज़ में आपको शेयर करता हूँ जो कि आप सबको पता है, जो कि हमारे भाई अजनबी भाई जो घूम घूम के काम करते हैं, ध्यान रखिएगा। वीडियो बहुत सारी वायरल हो रही है, मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ उस पर क्योंकि आप लोग कमेंट करते हो भाई मेरी आइडेंटिटी आप लोग दिखा देते हो जावेद भाई, बट क्या करें भाई, न्यूज़ आती रहती है, इन लोगों के पास न्यूज़ जा रही है, इन लोगों के पास वीडियो जा रही है। गवर्नमेंट ने ऐलान किया फिर से कोई भी कफील अपने आ, जो आपका एम्प्लॉय है, जो आपके पास काम करता है, जिसका आपने काम बना करके दिया अपने नाम से, और वो कहीं घूम घूम के काम करा किसी और के पास में, आपको पकड़ा, उसको पकड़ा जाएगा और आपको ही पकड़ा जाएगा जिनके नाम से इकामा इशू किया गया है, जिन्होंने इशू करवाया है, दोनों को पकड़ा जाएगा। एक एक लाख रुपये का जुर्माना दिया जाएगा। यहाँ पे आप न्यूज़ देख सकते हैं और ध्यान दीजिएगा। ये जो घर के अंदर काम करते हैं ना, अंदर स्पेशली कोई बुर्का वगैरह का काम करता है आज़ाद वीज़ा पे या जो भी है, आज़ाद वीज़ा होता नहीं है, तो इन लोगों को कोई प्रॉब्लम वाली बात नहीं है। लेकिन जो घूम घूम के काम करते हैं ना रोड पर, उन लोगों को प्रॉब्लम ज़्यादा होता है भाई। प्लीज़ ध्यान से आप लोग कहीं पकड़े न जाएं। अगली न्यूज़ मैं आपको शेयर करता हूँ, मदीना की है, जो कि मदीना के अंदर में तीन अजनबी को गिरफ्तार किया गया भीख मांगने के लिए, जिसमें दो पाकिस्तानी हैं। देख सकते हैं मदीना मुनव्वरा के दुकान के और मस्जिदों के आगे में दो लोग, तीन लोगों को पकड़ा गया, जो कि दो पाकिस्तानी और एक मिस्र का है। इन लोगों को पकड़ा गया, इन लोगों को जुर्माना लगाया गया। और यहाँ पे इन लोगों से पूछताछ हुई तो मालूम पड़ा कि ये लोगों को कोई ज़रूरी नहीं है, इन लोगों ने पेशा बना लिया है पैसा मांगना, भीख मांगना। इन लोगों के हाथ पैर सब सलामत है। तो ध्यान दीजिए, गवर्नमेंट ने ये भी कहा है, नीचे देख सकते हैं, पुलिस ने नागरिकों और निवासी विदेशियों से अपील की है कि किसी को भी आप दान भीख मन ना दिया करें। इन लोगों ने पेशा बना रखा है। हमने ऑफिशियल गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियल वेबसाइट है जहां पर आपको पैसा वगैरह देना है, दान वगैरह देना है, अगर आपको निकालना है फितरा वगैरह, ज़कात वगैरह, तो आप निकाल सकते हैं ईजिली। ऑनलाइन वेबसाइट अवेलेबल है सऊदी की, किसी को भी भीख देने की ज़रूरत नहीं है, गवर्नमेंट का कहना ध्यान रखिएगा। अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूँगा, सऊदी अरब के अंदर में जद्दा में बंदूक की नोक पर एक दुकान को लूट लिया गया, जिसमें तीन लोगों को गिरफ्तार किया गया है। अब पक्का देखो, ये मैंने न्यूज़ पढ़ी नहीं है अभी, लेकिन मैं इतना बोल सकता हूँ कि इसमें पक्का सऊदी इन्वॉल्व होगा। दुकान से कर्मचारी से पैसे, मोबाइल फ़ोन, कीमती सामान लेकर दुकान से भाग गए। जब इन लोगों को पकड़ा गया कैमरे के द्वारा तो मालूम पड़ा कि एक यमनी और देश में अब तो इसमें बताया जा रहा है कि यमनी हैं और सऊदी पक्का शामिल है। मैंने कहा ना, इन लोगों को चोरी का पैसा वापस कराया गया, इन लोगों को पकड़ लिया, गिरफ्तार किया गया। होशियार रहिएगा भाई, सऊदी में भी चोरी धारी पता नहीं क्या क्या सब हो रहा है जो कि पहले नहीं हुआ करता था। अगली न्यूज़ में आपको शेयर करूँगा सऊदी अरब का रियाल रेट 21 दिसंबर है आज, और आज आपको रियाल रेट इंडिया का है बाईस रुपये के आसपास ही है। करेंसी सेम ही चल रहा है, इक्कीस रुपये के साठ पैसे रेट मिलेगा अगर आप बैंक का जजीरा से भेजते हैं। एस से भेजेंगे तो इक्कीस रुपये छप्पन पैसे, अलराजी से भेजेंगे तो इक्कीस रुपये उनासी पैसे, आपको वेस्टर्न यूनियन से भेजते हैं तो इक्कीस रुपये अड़सठ पैसे, टेलीमनी से भेजते हैं तो इक्कीस रुपये चौंसठ पैसे, इंजाज बैंक अल बलद से भेजते हैं तो इक्कीस रुपये चौहत्तर पैसे का रेट मिलेगा आपको अगर भेज रहे हैं। और अगर आप सोना खरीदना चाहते हैं तो सस्ता है सोना इस टाइम पे गोल्ड मार्केट में, तो आप गोल्ड खरीद सकते हैं ईजिली, बहुत ही सस्ता है, ठीक है। तो अगली न्यूज़ में फ़्लाइट की बताना चाहूँगा, जो कि हवाईयन एयरलाइंस है, उनकी तरफ से यहाँ पे कुछ हुआ है फ़्लाइट के अंदर में। देख सकते हैं ये कुछ घायल वगैरह हैं, आज देखिए इनका क्या हालत है। प्लस यहाँ पे फ़्लाइट्स में धमाल मचा हुआ है, मतलब फ़्लाइट के अंदर हाथापाई हुई है, बहुत कुछ हुआ है, पता नहीं क्या डिटेल है नहीं है, इसके बारे में कहीं पर भी कुछ भी शेयर नहीं किया गया। लैंडिंग के 30 मिनट पहले ही फ़्लाइट में पता नहीं क्या हुआ, कोई नहीं जानता सिवाय फ़्लाइट के क्रू और फ़्लाइट में जो सवार थे उनके अलावा। अब तक बाहर नहीं आया न्यूज़ की फ़्लाइट में क्या हुआ क्या नहीं हुआ, किस लिए किस लिए किस लिए क्या हुआ। फ़्लाइट का देखिए क्या हाल हुआ, ये देखिए टूटा हुआ है, यहाँ देखिए ये सब बुरा हाल बना हुआ है पूरा, सबका चोट वोट सब लगा हुआ है। अब पता नहीं फ़्लाइट के अंदर मारा पीटी हुआ, तोड़फाड़ हुआ कि क्या हुआ नहीं हुआ, कोई डिटेल अब तक नहीं आई। ये हवाईयन एयरलाइंस का था, बाकी अपने इंडिया के किसी एयरलाइंस में ऐसा कोई तोड़फोड़ नहीं हुआ है। तो इसलिए मैंने कहा ये न्यूज़ क्या बनाऊँ मैं, अपने इंडिया की फ़्लाइट में कुछ होता है तो न्यूज़ बनाऊँ तो ताकि आप लोगों को समझ में भी आए। यह है सऊदी की न्यूज़ जो कि मैंने आपको शेयर किया। वीडियो शेयर कीजिएगा, लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब। और हाँ, कोरोना 3.0 की न्यूज़ आ चुकी है, बट मैं आपको शेयर नहीं कर रहा हूं और अपने Indian गवर्नमेंट की तरफ से ऑफिशियली आई है, अपने Indian मीडिया इस पर बात नहीं कर रही है, तो मुझे बात करना चाहिए या नहीं। बट हाँ, मैं कल दोपहर में वीडियो बनाऊंगा, इस पर आप लोगों को शेयर करूंगा कि क्या मामला चल रहा है कोरोना का, कोरोना 3.0। और चैनल पे बने रहिए लेटेस्ट अपडेट्स के लिए कोरोना से रिलेटेड, क्योंकि बहुत सारे कंट्रियों में उल्लंघन, रेस्ट्रिक्शन लगना शुरू हो चुका है। स्पेशली अपने Indian गवर्नमेंट ने एडवाइजरी भी जारी किया है।